Hello students, good morning. Welcome to our YouTube channel. My name is Abhinav Joshi. I hope you are all doing good. तो स्टूडेंट्स आज की क्लास में हमको डिस्कस करना है current affairs for the date of ninth of August. तो 9 अगस्त के हिसाब से आज हमको current affairs डिस्कस करने हैं। सबसे पहले स्टूडेंट्स मैं क्लास की ऑडियो और वीडियो को चेक कर लेता हूँ। ऑडियो और वीडियो में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, जल्दी से इसको चेक कर लेता हूँ, फिर हम क्लास को यहाँ पे शुरू करेंगे। ठीक है स्टूडेंट, तो मुझे तो ऑडियो वीडियो में कोई भी प्रॉब्लम नहीं लग रही, तो शुरू करते हैं। Good morning, welcome. Ninth of August 2021 के हिसाब से आज अपने current affairs को हमने डिस्कस करना है। ठीक है, सबसे पहले स्टूडेंट्स हम देख लेते हैं इस क्लास का स्ट्रक्चर। तो आज की क्लास में स्टूडेंट्स हमको 14 क्वेश्चंस को डिस्कस करना है और 5 न्यूज़ को डिस्कस करना है। हर एक न्यूज़ के बाद भी मैं आपसे एक एक क्वेश्चन पूछता चलूँगा, तो अगर इन क्वेश्चंस को भी ऐड कर दो तो टोटल 19 क्वेश्चन हो जाएंगे और 5 न्यूज़ हो जाएंगे इस क्लास में। ठीक है, जो स्टूडेंट्स आज हमें 14 क्वेश्चन की सीरीज़ करनी है, इसमें से पहले दो क्वेश्चन होंगे स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी के, अगले 8 क्वेश्चन होंगे current affairs कैटेगरी के, अगले दो क्वेश्चन सोशल स्टडीज़ के, आखिरी के दो क्वेश्चन फाइनेंस के। जो स्टूडेंट्स आज हमें 5 न्यूज़ करनी है वो कौन कौन सी है। न्यूज़ नंबर 1, आपको आज से कुछ दिन पहले बताया था कि आईएनएस विक्रांत जो हमारी कंट्री का पहला ऐसा एयरक्राफ्ट कैरियर जो इंडिया खुद बना रहा है, ठीक है, वो अपने सी ट्रायल्स पे गया था और उसके सी ट्रायल्स, पहला सी ट्रायल यहाँ पर हो चुका है ख़त्म, सक्सेसफुली ये ख़त्म हो चुका है। जो भी इस पर यहाँ पर चीज़ों को अचीव करना था इस शिप ने, इस एयरक्राफ्ट कैरियर ने बहुत अच्छे से उनको यहाँ पर पूरा किया है। अभी आप देखोगे आने वाले कुछ महीनों में और यहाँ पे इस तरह के टेस्ट रखे जाएंगे और 2022 में इसको नेवी का पार्ट बना दिया जाएगा। चलते हैं स्टूडेंट्स अपनी सेकंड न्यूज़ के ऊपर। न्यूज़ है DBS bank. आपने शायद सुना होगा इस बैंक के बारे में, सिंगापुर बेस्ड एक बैंक है। इसको काफ़ी सारे अवार्ड्स मिलते रहते हैं और इसको रिसेंटली अवार्ड दिया गया most innovative in digital banking globally. तो सिर्फ किसी एक कंट्री में नहीं, दुनिया में ग्लोबली सबसे innovative bank in digital banking, जो कि आपको पता है पैंडेमिक के दौरान डिजिटल बैंकिंग की इंपॉर्टेंस कितनी ज़्यादा बढ़ गई, ये इनको स्टेटस दिया the banker ने। मैं आपको ये न्यूज़ अच्छे से समझाऊंगा। थर्ड न्यूज़ स्टूडेंट्स, हमारी कंट्री के सेंट्रल गवर्नमेंट ने अप्रूव कर दिया है राजीव गौबा, जो कि हमारी कंट्री के कैबिनेट सेक्रेटरी है। कैबिनेट सेक्रेटरी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पोस्ट होती है। अब राजीव गौबा कैबिनेट सेक्रेटरी के पोस्ट पे एक और साल के लिए उनको एक्सटेंशन मिल चुकी है। स्टूडेंट्स आज की फोर्थ न्यूज़ क्या होगी, इंडिया का जो कंटीजेंट है जो ओलंपिक में गया था वो उन्होंने अपनी परफॉर्मेंस को कंक्लूड कर दिया है। ओलंपिक्स 2020 या फिर 2021 खत्म हो चुका है। ठीक है, हम यहाँ पर स्पेसिफिकली बात करेंगे इंडिया के सारे मेडल्स के बारे में और ग्लोबली दुनिया में फर्स्ट सेकंड थर्ड पे कौन सी कंट्री रही। ठीक है, और स्टूडेंट्स आज की हमारी पांचवी न्यूज़, आरबीआई ने रिसेंटली आरबीआई की आरबीआई की तो इन्वेस्टिगेट करनी चाहिए, पर मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग होकर हटी, उसके बाद डिसाइड किया गया repo rate, reverse repo rate, growth, ये सब चीज़ें। तो बस हम वही देखेंगे कि रिसेंटली जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग हुई उसके बाद क्या चीज़ें यहाँ पर अनाउंस की गई। ठीक है, तो I hope students आज की क्लास का जो आपको स्ट्रक्चर है वो यहाँ सारा समझ में आ चुका है।
ठीक है स्टूडेंट्स, तो जल्दी से क्लास को अब करते हैं शुरू। सबसे पहले बात करते हैं मेरे बारे में स्टूडेंट्स, मेरा नाम है Abhinav Joshi. तीन साल से ज़्यादा टाइम से स्टूडेंट्स को current affairs, स्टैटिक अफेयर्स और banking affairs की तैयारी करवा रहा हूँ वेरियस गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए। Unacademy प्लेटफॉर्म पे फोर्थ ऑफ अगस्त से नए बैचेस शुरू हो चुके हैं। हमारी कंट्री का बेस्ट प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप बैंकिंग एग्जाम्स की तैयारी कर सकते हो। बहुत सारे बैचेस स्टूडेंट्स आप लोगों के लिए क्रिएट कर दिए गए, जैसे advance practice batch for bank बना दिया गया, रणविजय सी बैच बना दिया गया, और वो सारे बैचेस जो कि आने वाले एग्जाम में स्टूडेंट्स आपकी मदद करेंगे, सारे बैचेस को आप लोगों के लिए क्रिएट कर दिया गया। हर एक बैच जो Unacademy प्लेटफॉर्म पे बनाया जाता है उसमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखा जाता है, जैसे पूरा सिलेबस कवर कराया जाए, टॉप एजुकेटर्स आपको पढ़ाएं, पीडीएफ स्टडी मटीरियल दिया जाए, वीकली क्विज मॉक टेस्ट रखा जाए और डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस आपने रखे जाए। ठीक है स्टूडेंट, जितने भी यहाँ पर कोर्सेज बनाए जाते हैं उसमें सब्जेक्ट वाइज एक एक चीज़ क्लियर कराई जाती है ताकि एग्जाम से पहले आपको कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पर फेस ना करनी। ठीक है, आपको स्टूडेंट्स Unacademy कॉम्बैट या फिर बैंक कॉम्बैट के बारे में जरूर पता होना चाहिए। एक बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट स्कॉलरशिप टेस्ट है, ठीक है, हमारी कंट्री का। सिंपली Unacademy प्लेटफॉर्म पर जाओ, कॉम्बैट पे क्लिक करो, रेफरल कोड मांगा जाए तो ABHI50 referral code को यूज़ करके आप अपने आप को यहाँ पर एनरोल कर सकते हो और संडे को इस टेस्ट को आप दे सकते हो। Hello Sumit, welcome, good morning. Hello Neelima, welcome, good morning. ठीक है स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूं अगर स्पेसिफिकली आपको बैंकिंग एग्जाम्स की तैयारी करनी है तो ये ड्यूरेशन के हिसाब से ये प्राइजेस पे आपको बैंकिंग एग्जाम्स की सब्सक्रिप्शन बिल्कुल अवेलेबल हो जाएगी। स्टूडेंट्स, कोई भी कोर्स परचेज करना हो किसी भी ड्यूरेशन के लिए रेफरल कोड यूज़ कर सकते हो आप ABHI50, additional ten percent off आपको कोर्स अमाउंट में यहाँ से बिल्कुल मिल जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, Unacademy कोर्सेज में मिलता है क्या क्या, डेली लाइफ क्लासेस, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रक्चर कोर्सेज, लाइव टेस्ट और क्विजेस, उसके अलावा unlimited access to all the material. Unacademy platform जो कि आपको गूगल प्ले स्टोर पर ऐप स्टोर से मिल जाएगा, वहाँ पर मेरी स्पेशल क्लासेज आती है जिसमें आपको फुल वीक की क्लास, current affairs की class, twenty best questions of banking economy class, map की क्लास, सारी क्लासेस मिलेंगी। स्टूडेंट्स, आप जरूर जाके यहाँ पर मेरी क्लासेस को एक बार चेकआउट कर सकते हो। ठीक है students, we are all set for today's class, let's crack it. शुरू करते हैं हम अपनी आज की क्लास को। स्टूडेंट्स, अगर आपको क्लासेस के लिंक और पीडीएफ आपको रेगुलर चाहिए तो आप Telegram channel C A by Abhinav Joshi Unacademy को जरूर ज्वाइन कर सकते हो। I am very sorry students, जो पीडीएफ है मैं ठीक से अपलोड नहीं कर पा रहा था, पर आज से ठीक हो जाएगा। इसी क्लास के बाद मैं पहले पेंडिंग पीडीएफ सारी डालूंगा और उसके बाद ये जो हमने क्लास करी उसकी पीडीएफ भी यहाँ पर जरूर डाल दूँ। ठीक है, ठीक है स्टूडेंट्स, तो आज की क्लास में 14 क्वेश्चंस, 5 न्यूज़, हर एक न्यूज़ के बाद भी एक एक क्वेश्चन चलता रहेगा, तो टोटल 19 क्वेश्चंस और 5 न्यूज़ आज हमको यहाँ पर कवर करने हैं। ठीक है, शुरू करते हैं स्टूडेंट्स। पहला क्वेश्चन स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का हमारी क्लास में आज है, अदिस अबाबा कैपिटल है दुनिया में किस कंट्री की? देखो स्टूडेंट्स, आप में से जो लोग अब मेरी क्लास लगा रहे हैं 2 या 3 महीने से और जिन लोगों ने बाद में भी शुरू करी, मैं आप लोगों की कंट्रीज और कैपिटल्स पे काफ़ी फोकस देता हूँ। जिन लोगों ने 2-3 महीने से क्लास लगाई उनको कम से कम भी तो मैंने 50 से 60 कंट्रीज कराई होंगी कैपिटल में, कंट्री की कैपिटल, कंट्री है कहाँ पर, मैप पे कहाँ दिखती है, उसकी करेंसी का। ठीक है, तो ये चीज़ें ना आपके लिए इंपॉर्टेंट होती है, कहीं ना कहीं आपको ज़रूर काम आएंगी, इस वजह से मैं इसको डालता हूँ। तो स्टूडेंट्स, आज का पहला क्वेश्चन है, अदिस अबाबा कैपिटल है किस कंट्री की? इथोपिया, उगांडा, रवांडा या फिर Nigeria? Addis Ababa is the capital of which country? Ethiopia, Uganda, Rwanda, Nigeria.
आ, बिल्कुल सुमित, सिक्स मंथ्स वाली भी आपको मिल जाएगी। आ, अगर आप टेलीग्राम चैनल में जाओगे ना, मीडिया सेक्शन में आपको सारी पीडीएफ्स वहाँ पर मिलेंगी, ठीक है। अगर आपको कोई भी पीडीएफ नहीं मिलती तो आप टेलीग्राम पे मुझे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो, Abhinav Joshi नाम से, ठीक है स्टूडेंट्स। तो अदिस अबाबा असल में कैपिटल है, बिल्कुल से नीलिमा बता रहे हैं, इथोपिया की, ऑप्शन नंबर इथोपिया। अब स्टूडेंट्स थोड़ा सा इथोपिया के बारे में भी जान लेते हैं। देखो इथोपिया एक कंट्री आपको मिलेगी अफ्रीका में, ठीक है, यहाँ पर आपको अफ्रीका में मिलेगी इथोपिया। इसकी कैपिटल है अदिस अबाबा। प्राइम मिनिस्टर का नाम है अभी अहमद अली। अभी अहमद अली वही इंसान है जिनको 2019 में नोबेल पीस प्राइज मिला था। तो स्टूडेंट्स अगर आप देखो यहाँ पर अफ्रीका के बारे में, ये अफ्रीका में लेक विक्टोरिया यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको मिलेगा इथोपिया, ठीक है, हॉर्न ऑफ अफ्रीका का पार्ट है, इसको बोलते हैं हॉर्न ऑफ अफ्रीका क्योंकि ये हॉर्न जैसे दिखता है। तो इथोपिया के बिल्कुल ऊपर एक कंट्री इरिट्रिया, यहाँ पर एक कंट्री दिख नहीं है छोटी सी, उसका नाम हाँ दिख रही दिख रही जिबूटी, ये रही, ठीक है। तो इथोपिया कैपिटल क्या है? Ethiopia capital students Addis Ababa. आगे चलते हैं, चलते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन पर स्टूडेंट्स। क्वेश्चन है स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का आप लोगों के सामने कि Gorumara national park, Gorumara national park हमारी कंट्री की कौन सी स्टेट में मिलेगा? Where is the Gorumara national park located? Madhya Pradesh, West Bengal, Gujarat या महाराष्ट्र? कोशिश करो स्टूडेंट्स, हमारी कंट्री में गोरुमारा नेशनल पार्क आपको कौन सी स्टेट के अंदर मिलता है? मध्य प्रदेश, वेस्ट बंगाल, गुजरात या फिर महाराष्ट्र। स्टूडेंट्स ये जो नेशनल पार्क है ये आपको मिलेगा in the Indian state of West Bengal. तो वेस्ट बंगाल स्टेट में आपको मिलता है गोरुमारा नेशनल पार्क। तो आप देख सकते हैं गोरुमारा नेशनल पार्क है कहाँ पर, ये एक नेशनल पार्क है वेस्ट बंगाल में आपको मिलता है, ठीक है। और, और मैं देख लेता हूँ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ इसके बारे में। हाँ, वेस्ट बंगाल के जलपाईगुड़ी में, आपने इलेक्शंस के टाइम बहुत सुना होगा जलपाईगुड़ी, तब वहाँ पर आपको मिलता है गोरुमारा नेशनल पार्क। इसको स्टैब्लिश किया गया था स्टूडेंट्स 1949 के अंदर, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट, शुरू करते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन को। मतलब अब थर्ड से लेकर टेंथ तक सारे ही current affairs कैटेगरी के क्वेश्चन होने वाले, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड है स्टूडेंट्स हमारा current affairs कैटेगरी का, second institute of electrical and electronics engineering या फिर I triple E international conference on range technology, तो पूरी का नाम है आई सी ओ आर टी 2021। इसको रिसेंटली ऑर्गेनाइज किया इंडिया के किस बड़े इंस्टीट्यूट ने? आई सी ओ आर टी 2021 को इंडिया के किस बड़े इंस्टीट्यूट ने रिसेंटली ऑर्गेनाइज किया? D R D O, N P C I, S B I या टेरी? कोशिश करो स्टूडेंट, तो D R D O, N P C I, S B I, TERI, इनमें से इसमें से किस वो इंस्टीट्यूट था जिसने कि आई सी, आई सी ओ आर टी 2021 को होस्ट किया हमारी कंट्री में? डी आर डी ओ स्टूडेंट्स आपको होते हैं defence research development organisation, N P C I national payment corporation of India, S B I है state bank of India, TERI है टेक्नोलॉजी और इंजीनियरिंग ऐसे करके रिसर्च इंस्टीट्यूट, हाँ टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट ऐसा कुछ नाम है इसका। इसमें से किसने रिसेंटली होस्ट किया आई सी ओ आर टी 2021 को? तो स्टूडेंट्स बिल्कुल ही जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए DRDO। मुझे यहाँ पर आ, पीआईबी का आर्टिकल मिल गया तो मैंने उसी को डाल दिया, आप देख सकते हो। Second I triple E international conference on range technology, किससे इसको होस्ट किया? Virtually DRDO, defence research and development organisation. बिल्कुल सही नीलिमा, बिल्कुल सही आप अटेंड करो। चलते हैं स्टूडेंट्स हमने चौथे क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन को तो चलो मैंने ऐसे ही डाल दिया, आपको सबको इसका आंसर आता है। नीरज चोपड़ा ने हमारी कंट्री के लिए ओलंपिक्स बस खत्म होने से एक दिन पहले गोल्ड मेडल जीता, ठीक है। आपसे पूछा जा रहा है असल में नीरज चोपड़ा ने किस इवेंट में गोल्ड मेडल जीता हमारी कंट्री के लिए? बॉक्सिंग, शूटिंग, रेसलिंग या javelin throw. Neeraj Chopra has recently claimed the gold medal for India at Tokyo Olympics. तो सिर्फ एक गोल्ड मेडल आया हमारी कंट्री का जो नीरज चोपड़ा का था। कौन से इवेंट में इन्होंने हमारी कंट्री के लिए गोल्ड मेडल जीता? बॉक्सिंग, शूटिंग, रेसलिंग या जैवलिन थ्रो। तो बिल्कुल सही सुमित यहाँ पे बिल्कुल सही अटेंड करें स्टूडेंट्स। ये तो क्वेश्चन आप सबको बिल्कुल अच्छे से आता है, option number D javelin throw इसका बिल्कुल ही सही आंसर, ठीक है। तो Neeraj Chopra wins gold at Tokyo Olympics, ठीक है। और मतलब उनके लिए भी बहुत बड़ा दिन था, वैसे भी हमारी कंट्री के लिए बहुत बड़ा दिन था। इनका थ्रो बहुत अच्छा था, 87.03 मीटर्स का थ्रो था इनका स्टूडेंट्स। इन्होंने बहुत अच्छा थ्रो मारा, ठीक है। जो बाकी कंपोनेंट्स थे, जो बाकी ओपोनेंट्स थे, उन वो इनके आसपास भी नहीं पहुंच पाए थे, तो बहुत अच्छा थ्रो था, ठीक है। आगे चलते हैं, चलते हैं स्टूडेंट्स पांचवें क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का, आपसे पूछा जा रहा है zoological survey of India Z S I, इन्होंने रिसेंटली अपॉइंट किया है अपने फर्स्ट एवर फीमेल डायरेक्टर को। आपसे पूछा जा रहा है नेम आपको बताना है जेड आई सी के डायरेक्टर का। The Zoological Survey of India has appointed first ever female director of the organisation. Name the new director of Z S I. तो आपसे पूछा रहा है इनका नाम क्या है? क्या इनका नाम है के जी इलमानिमा, क्या इनका नाम है अर्चना अर्चना बहुगुणा, क्या इनका नाम है धीति बैनर्जी, या फिर इनका नाम है इंदु शर्मा। कोशिश करो students. Zoological survey of India ने पहली बार एक फीमेल डायरेक्टर को अपॉइंट किया है। आपसे पूछा रहा है इस ऑर्गेनाइजेशन के जो फर्स्ट फीमेल डायरेक्टर, उनका असल में नाम क्या है? क्या उनका नाम है के जी इमालिमा, क्या उनका नाम है अर्चना बहुगुणा, क्या उनका नाम है धीति बैनर्जी, या फिर उनका नाम है इंदु शर्मा। तो बिल्कुल यहाँ पर सही बता रहे हैं Nilima, option number C Dhriti Banerjee इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही सही आंसर है। Zoological survey of India gets its first women director, ठीक है स्टूडेंट्स। थोड़ा जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में भी जान लेते हैं। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को फाउंड किया गया था फर्स्ट ऑफ जुलाई 1916 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, ठीक है। और इसका काम क्या होता है? इसका स्टूडेंट्स काम होता है बहुत सारी रिपोर्ट्स पब्लिश करना, काफ़ी सारा डाटा यहाँ पर बनाते रहना हमारी कंट्री के फ्लोरा फौना के बारे में, हमारी कंट्री के प्रोटेक्टेड एरियाज के बारे में। तो इसको बनाया गया था 1916 में। हेडक्वार्टर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट, हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे कोलकाता वेस्ट बंगाल के अंदर। इस टाइम पे डायरेक्टर कौन है? डायरेक्टर है डॉक्टर रीति बैनर्जी। आगे चलते चलते हैं स्टूडेंट्स हम अपने छठवें क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है national handloom day. National handloom day हमारी कंट्री में सेलिब्रेट किया जाता है या फिर ऑब्जर्व किया जाता है किस डेट को? The national handloom day is observed annually on which day in India? Eighth of August, six of August, fifth of August या सेवन्थ ऑफ अगस्त। स्टूडेंट्स इनमें से वो कौन सा दिन है?
जिस दिन हमारी कंट्री के अंदर नेशनल हैंडलूम डे को ऑब्जर्व किया जाता है? आठ, छः, पाँच या सात। इस क्वेश्चन का स्टूडेंट जो बिल्कुल ही सही आंसर है, नेशनल हैंडलूम डे हमारी कंट्री में ऑब्जर्व किया जाता है ऑन सेवन्थ ऑफ अगस्त, सात अगस्त इसका बिल्कुल ही सही आंसर, ठीक है स्टूडेंट्स। तो आप देख सकते हो in 2015 the government of India to decided to designate seventh of August every year as the National Handloom Day. The first National Handloom Day was inaugurated on 7th of August 2015 by the Prime Minister of India Narendra Bhai Modi in Chennai, ठीक है। आई होप स्टूडेंट्स आपको चीज़ क्लियर है, बिल्कुल सही नीलिमा, बिल्कुल सही अटेम्प्ट करो सेवन्थ ऑफ अगस्त। चलते हैं स्टूडेंट्स अपने सातवें क्वेश्चन पे। तो सातवां क्वेश्चन भी आप कह सकते हो कहीं ना कहीं छठवां सातवां क्वेश्चन थोड़ा कुछ आपस में रिलेटेड है। सेवन्थ क्वेश्चन हमारा current affairs कैटेगरी का आपसे पूछा रहा है, Quit India Day. Quit India Day एक एनुअल सेलिब्रेशन होती है, ये हर साल किस डेट को सेलिब्रेट किया जाता है, फिर ये फिर ये इवेंट ऑब्जर्व किया जाता है। The Quit India Day is an annual celebration which takes place every year on fifth of August, sixth of August, seventh of August या एट्थ ऑफ अगस्त। स्टूडेंट्स कोशिश करो बताने की क्विट इंडिया डे हर साल ऑब्जर्व किया जाता है किस डेट को, पाँच, छः, सात या आठ। तो आज की Current Affairs में दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगे मेरे मुझे इंपॉर्टेंट डेट्स के, मैंने दोनों यहाँ पर इंक्लूड कर लिए। The Quit India Day is an annual celebration which takes place every year on fifth, sixth, seventh या एट्थ। स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही जो सही आंसर है वो है option number D, eighth of August. Quit India Day हर साल हम लोग ऑब्जर्व करते हैं एट्थ ऑफ अगस्त को। स्टूडेंट्स मैं आपको दिखा भी देता हूँ। तो क्विट इंडिया मूवमेंट की जो एनिवर्सरी जिसको क्विट इंडिया डे बोलते हैं, असल में ये एट्थ ऑफ अगस्त को इसलिए ऑब्जर्व किया जाता है क्योंकि स्टूडेंट्स एट्थ ऑफ अगस्त 1942 में मीटिंग रखी गई थी ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के मुंबई में। इसी मीटिंग के बाद हमारी कंट्री के father of the nation Mahatma Gandhi ने क्विट इंडिया मूवमेंट को जो जो एक तरह से मूवमेंट था उसको लॉन्च कर दिया, ठीक है। ये इंपॉर्टेंस है बिल्कुल से नीलिमा बिल्कुल सही बता रहे हो, ठीक है। आ, आपको स्टूडेंट्स ये बिल्कुल ईयर याद रखना है 1942 जब रखी गई थी ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी की मीटिंग मुंबई में, जिसके बाद यहाँ पर महात्मा गांधी ने क्विट इंडिया मूवमेंट को शुरू कर दिया, ठीक है। चलते अपने आठवें क्वेश्चन में स्टूडेंट्स। क्वेश्चन है Current Affairs कैटेगरी का, आपसे पूछा जा रहा है सुब्रमण्यम शंकर बाबू नारायण, तो जिनको आप इस पिक्चर में भी देख पा रहे हो, इनकी रिसेंटली डेथ होगी। <clears throat> ये हमारी कंट्री के एक बहुत ही फेमस फॉर्मर प्लेयर थे, आप इनके सामने इनके मेडल्स और ट्रॉफीज भी देख पा रहे हो। आपसे पूछा जा रहा है असल में कौन से इवेंट में, कौन से स्पोर्टिंग इवेंट में ये रिप्रेजेंट करते थे, hockey, cricket, football, badminton. Subrahmanyan Shankar Babu Narayan has passed away. He was a former player of which sport for India? Hockey, cricket, football या फिर बैडमिंटन, इनमें से वो कौन सा स्पोर्ट था जिसमें ये इंडिया को रिप्रेजेंट करते थे इंटरनेशनल लेवल पे? नीलिमा ने बिल्कुल सही अटेंड कर दिया स्टूडेंट्स। बाकी लोग भी कोशिश करो क्वेश्चंस को अटेंड करने की, जो भी आपको एक परसेंट लगता है कि ऐसा आंसर हो सकता है आप अटेम्प्ट कर दिया करो, ठीक है। इस क्वेश्चन का स्टूडेंट्स बिल्कुल ही जो सही आंसर है वो है option number C, football. Football इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही सही आंसर है, मैं आपको दिखा देता हूँ।
इंडिया के Olympic footballer S S Babu Narayan, उनकी डेथ होगी at the age of 86। उन्होंने इंडिया की फुटबॉल टीम को 1956 और 1960 के ओलंपिक्स में भी रिप्रेजेंट किया था। अब तो स्टूडेंट्स आपको पता है हमारी ओलंपिक टीम जो है वो क्वालिफाई नहीं कर पाती, पर एक टाइम था कि इंडिया ओलंपिक्स में भी क्वालिफाई कर जाता, ठीक है। चलते हैं स्टूडेंट्स अपने नाइन्थ क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का, आपसे पूछा जा रहा है वो कौन सा हाई कोर्ट है जिसने रिसेंटली क्वैश कर दिया, मतलब एक तरह से आ, कह दो हटा दिया या फिर एक तरह से रोक दिया तमिलनाडु का एक लॉ, तमिलनाडु का स्टेट का एक लॉ जिसमें कि ऑनलाइन गेम्स को बैन किया जाना था। Which high court has recently quashed Tamil Nadu's law banning online games? क्या ये जो तमिलनाडु की सरकार का लॉ था, क्या इसको बॉम्बे हाई कोर्ट ने क्वॉश किया या फिर खत्म करवाया, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने खत्म करवाया, दिल्ली हाई कोर्ट ने या फिर मद्रास हाई कोर्ट ने? कोशिश करो। वैसे तो स्टूडेंट्स देखो हमारी कंट्री में गवर्नमेंट के डिसीजंस के बीच में जुडिशरी आती नहीं है, पर अगर जुडिशरी को लगे कि डिसीजन यहाँ पर ठीक नहीं है तो जुडिशरी बीच बिल्कुल आ सकती है, उनके पास ये पावर है, ठीक है। तो बिल्कुल यहाँ पर सही आंसर कर रहे हैं नीलिमा। वैसे तो ये आपको मतलब इसमें ज़्यादा कुछ डाउट भी नहीं होना चाहिए क्योंकि तमिलनाडु में कौन सा हाई कोर्ट है, तमिलनाडु में आपको मद्रास हाई कोर्ट मिलेगा, ठीक है। तो मद्रास हाई कोर्ट इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही सही answer. Madras high court quashes Tamil Nadu gaming and police law amendment act that banned online games. तो मतलब तमिलनाडु की स्टेट की गवर्नमेंट ने जो डिसाइड किया, उन्होंने अपने कुछ फैक्ट्स, अपने कुछ पॉइंट्स के बेसिस पे बोला कि ऑनलाइन गेमिंग बैन कर देनी चाहिए, पर मद्रास हाई कोर्ट ने ऐसे बोला कि नहीं, ये कोई एक सही सोल्यूशन नहीं है, आपको अगर कोई प्रॉब्लम लगती है आप उसका सही सोल्यूशन निकालो, ठीक है। ये एक सही सोल्यूशन नहीं होगा कि आप बैन ही कर दो। चलते हैं स्टूडेंट्स अपने दसवें क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन अच्छा है current affairs कैटेगरी का, आपसे पूछा जा रहा है हमारी कंट्री में इस टाइम पे एट प्रेजेंट कौन है लॉ एंड जस्टिस के union minister? Who is the current union minister of law and justice? Subrahmanyam Jaishankar, Kiren Rijiju, Piyush Goyal या फिर डॉक्टर वीरेंद्र कुमार। कोशिश करो किन के पास इस टाइम पे हमारी कंट्री में लॉ और जस्टिस के मिनिस्ट्री है? सुब्रमण्यम जयशंकर, जिनको एस जयशंकर भी बुलाते हैं, किरण रिजिजू, पीयूष गोयल या फिर डॉक्टर वीरेंद्र कुमार। तो स्टूडेंट्स हमारी कंट्री में इस टाइम पे लॉ एंड जस्टिस या फिर सिंपली कहें हमारी कंट्री के लॉ मिनिस्टर इस टाइम पे कौन है? लॉ मिनिस्टर है ऑप्शन नंबर बी किरण रिजिजू। तो स्टूडेंट्स हमारी कंट्री के पहले स्पोर्ट्स मिनिस्टर अब बन चुके हैं हमारी कंट्री के law and justice minister Kiren Rijiju. बिल्कुल सही नीलिमा, बिल्कुल सही। तो आप देख सकते हो स्टूडेंट्स यहाँ पर है किरण रिजिजू हमारी कंट्री के लॉ और जस्टिस के मिनिस्टर, ठीक है। इससे पहले ये हमारी कंट्री के स्पोर्ट्स मिनिस्टर थे। और मैं देख लेता हूँ और कुछ, ठीक है, और तो नहीं मुझे लगता स्टूडेंट्स इतना इंपॉर्टेंट हमारे कुछ यहाँ पर है। आगे चलते हैं, चलते हैं स्टूडेंट्स अपने ग्यारहवें क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है सोशल स्टडीज का आप लोगों के सामने। आपसे पूछा जा रहा है फर्स्ट इंडियन वुमेन का नाम बताओ जिन्होंने क्लाइंब किया था माउंट एवरेस्ट को। Who is the first Indian women to climb Mount Everest? क्या उनका नाम था प्रेमलता अग्रवाल, अरुणिमा सिन्हा, बचेंद्री पाल या फिर कृष्णा पाटिल?
Who is the first Indian women to climb the world's highest mountain Mount Everest? पहले इंडियन वुमेन, बिल्कुल सही नीलिमा, बिल्कुल फॉर्मर स्पोर्ट्स मिनिस्टर। तो स्टूडेंट्स पहले इंडियन वुमेन जिन्होंने दुनिया की सबसे ऊंची पहाड़ी माउंट एवरेस्ट को क्लाइंब किया था, उनका नाम क्या था? प्रेमलता अग्रवाल, अरुणिमा सिन्हा, बचेंद्री पाल या फिर कृष्णा पाटिल। तो सुमित बिल्कुल ही सही अटेम्प्ट कर रहे हैं इस क्वेश्चन का आंसर। बचेंद्री पाल स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही सही आंसर। तो आप देख सकते हो एक इंडियन माउंटेनर थे, बिल्कुल सही नीलिमा, तो जिन्होंने 1984 में ये बने फर्स्ट इंडियन वुमेन जिन्होंने समिट कंप्लीट किया था माउंट एवरेस्ट का, ठीक है। इनको हमारी कंट्री का तीसरा हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड भी दिया गया था, पद्म भूषण हमारी कंट्री की सरकार के द्वारा 2019 में। और इनके बारे में देख लेता हूँ मैं, ठीक है, और तो इतना कुछ है नहीं, मतलब और ऐसी कोई चीज़ नहीं जो हमको स्पेसिफिकली पता होनी चाहिए। चलते हैं स्टूडेंट्स अपने बारहवें क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है सोशल स्टडीज़ का आप लोगों के सामने। एक फेस्टिवल होता है बहुत फेमस हमारी कंट्री में, ओनम फेस्टिवल। आपसे पूछा रहे जो ओनम फेस्टिवल है इसको असल में कौन सी स्टेट के लोग ज़्यादातर सेलिब्रेट करते हैं? The Onam festival is mainly celebrated in state Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, Orissa. कोशिश करो। The Onam festival is mainly celebrated in which of the states? Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, Orissa. इनमें से वो कौन सी स्टेट है जहां पर ओनम फेस्टिवल को हर साल सेलिब्रेट किया जाता है? स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल ही सही आंसर है असल में बिल्कुल सही नीलिमा बता रहे हैं, केरला, ठीक है। तो आपको मैं दिखा भी देता हूँ ओनम क्या स्टूडेंट्स, ये एक एनुअल हिंदू फेस्टिवल है जो कि ज़्यादातर केरला में सेलिब्रेट किया जाता है और ये एक हार्वेस्ट फेस्टिवल। देखो स्टूडेंट्स, ये जो हार्वेस्ट फेस्टिवल है ना, इंडिया की बहुत सारी स्टेट्स में सेलिब्रेट किया जाता है, बस इनके नाम बदल जाते हैं, ठीक है। तो बैसाखी से ओनम बहुत तरह के फेस्टिवल्स हैं। मुझे एक बार याद है जब ओनम चल रहा था, ठीक है, तो मैंने एक बार लिस्ट देखी थी, उस लिस्ट में बताया गया था कि 21 या 22 तरह के ऐसे फेस्टिवल्स हैं जो सब कुछ सारे डिपेंड करते हैं हार्वेस्ट पे। हार्वेस्ट मतलब जो फसल को काटा जाता है, बस स्टेट्स के नाम से उनका अलग नाम चेंज हो जाता है। तो स्टूडेंट्स कभी भी मुझे क्लास में आ, फिर से कोई ओनम या ऐसा कोई फेस्टिवल आएगा ना, अगली बार मैं आपके साथ डाटा शेयर करूंगा कि बाकी जो स्टेट्स है उसमें क्या बुलाते हैं उस पर्टिकुलर फेस्टिवल को, ठीक है। बिल्कुल सही सुमित, बिल्कुल सही श्रुति, बिल्कुल सही, ठीक है स्टूडेंट्स। चलते हैं अपने थर्टीन्थ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है फाइनेंस और बैंकिंग का। आपसे पूछा जा रहा है दिए गए ऑप्शन में से कौन से स्टॉक एक्सचेंज होल्डर करेक्ट है, मतलब ऐसे स्टॉक एक्सचेंज होल्डर है हमारी कंट्री में। क्या इंडियन स्टॉक एक्सचेंज है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है, national stock exchange of India, या फिर ऑप्शन नंबर डी बोल रहा है कि बी और सी दोनों सही है। तो स्टूडेंट्स कोशिश करो बताने की, इनमें से कौन सा एक लिजिटिमेट एक सही स्टॉक एक्सचेंज है? Indian stock exchange, Bombay stock exchange, national stock exchange of India, या फिर ऑप्शन बी और सी मतलब बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और national stock exchange of India. कोशिश करो। तो जितना मैं देख रहा हूँ, सुमित बोले ऑप्शन नंबर सी, अरिन बोले ऑप्शन नंबर ए, नीलिमा बोले ऑप्शन नंबर डी। तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही जो सही आंसर है वो यहाँ पर बता रहे हैं नीलिमा ऑप्शन नंबर डी, मतलब कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जिसको हम बीएसई बोलते हैं बिल्कुल है। और स्टूडेंट्स आपको ये आना चाहिए था क्योंकि एनएसई तो मैंने आपको पिछली क्लास में ही कराया, सैटरडे ही हमने एनएसई के बारे में पढ़ा, ठीक है, बिल्कुल सही श्रुति। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का स्टूडेंट्स बिल्कुल ही सही आंसर है, ठीक है, बिल्कुल सही। आगे चलते हैं, चलते हैं स्टूडेंट्स हम अपने फोर्टीन क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है स्टूडेंट्स हमारा फाइनेंस और बैंकिंग का। आपको पता है हर एक बैंक की एक टैगलाइन होती है। आपसे पूछा रहा है पंजाब नेशनल बैंक पीएनबी की टैगलाइन क्या है? Relationship beyond banking, to you since 1911, the name you can bank upon, या फिर India's international bank. What is the tagline of Punjab National Bank? Students PNB की टैगलाइन हमारी कंट्री में क्या है? Relationship beyond banking, to you since 1911, the name you can bank upon, या फिर इंडियाज इंटरनेशनल बैंक। तो स्टूडेंट्स पीएनबी की जो टैगलाइन यूज की जाती है वो असल में कौन सी है? वो है option number C, the name you can bank upon. बिल्कुल से सुमित, ठीक है। तो आप देख सकते हो Punjab National Bank, the name you can bank upon, ठीक है। इसके साथ स्टूडेंट्स हमारी 14 क्वेश्चन की सीरीज हुई यहाँ पर खत्म। अब हमारे 5 न्यूज आएंगी, हर एक न्यूज़ के बाद एक एक क्वेश्चन आएगा, तो अभी भी हमारे 5 क्वेश्चन यहाँ पर बचे हुए, ठीक है। स्टूडेंट्स न्यूज़ कौन कौन सी है? पहली न्यूज़ है आईएनएस विक्रांत को लेकर, दूसरी न्यूज़ है डीबीएस बैंक को लेकर, तीसरी न्यूज़ है राजीव गौबा को लेकर, चौथी न्यूज़ है इंडिया की जो ओलंपिक कंटिनेंट उसको लेकर, पांचवी न्यूज़ है आरबीआई ने जो वेरियस रेट्स अनाउंस किए उनको लेकर, ठीक है। चलते हैं अपने पहले न्यूज़ पर स्टूडेंट्स। आपको याद होगा आज से कुछ 4-5 दिन पहले हमने पढ़ा था, उससे भी शायद एक हफ्ता पहले हमने पढ़ा होगा कि आईएनएस विक्रांत ने अपने पहले सी ट्रायल पहले सी ट्रायल शुरू कर दी। आईएनएस विक्रांत एक एयरक्राफ्ट कैरियर जो हम खुद बना रहे हैं। आपको लगता होगा कि आईएनएस विक्रांत तो पहले भी होता था, बिल्कुल पहले होता था, पर वो अब शिप जो है उसको हमने डीकमीशन कर दिया था। अब एक नया शिप बन रहा है, उसका नाम भी आईएनएस विक्रांत ही रखा जाएगा। हमारी कंट्री का पहला इंडिजीनियस, मतलब जो खुद हम बना रहे हैं एयरक्राफ्ट कैरियर जिसका नाम होगा विक्रांत, उसने अपने 5 दिन के सी वॉयज, मतलब उसके जो सी ट्रायल्स थे वो 5 दिन के यहाँ पर पूरे कर लिए सक्सेसफुली, ठीक है, बिल्कुल सही से यहाँ पर पूरे हो चुके हैं। India first indigenous aircraft carrier, indigenous मतलब जो हमने खुद बनाया एयरक्राफ्ट कैरियर, आपको पता ही है, जिसपे फाइटर एयरक्राफ्ट लैंड भी कर सके, टेक ऑफ भी कर सके। तो इसने अपने पहले सी ट्रायल शुरू करे थे फोर्थ ऑफ अगस्त को कोची से, और 5 दिन के सी ट्रायल्स के बाद सक्सेसफुली इसने अपने सी ट्रायल्स को कंप्लीट कर लिया और ये एट्थ ऑफ अगस्त को वापस आ गया कोचिन शिपयार्ड में, ठीक है। <clears throat> 2022 के आ, मिड के बाद, मतलब कि कुछ मई जून के बाद ये जो शिप है ये ज्वाइन कर लेगा इंडियन नेवी को। जब ये इंडियन नेवी को ज्वाइन करेगा तब इसका नाम होगा आईएनएस विक्रांत, जो कि वैसे एक पुराना एयरक्राफ्ट कैरियर था <clears throat> पर अब उसको हमने डीकमीशन कर दिया, ठीक है।
तो स्टूडेंट्स आईएनएस विक्रांत जो नया वाला हमारी कंट्री में बन रहा है, ये अब तक का हमारी कंट्री का सबसे लार्जेस्ट और सबसे कॉम्प्लेक्स, मतलब इतना मुश्किल या इतना जटिल जहाज़ हमारी कंट्री में आज तक हमने नहीं बनाया, तो बहुत बड़ी अचीवमेंट है हमारी कंट्री के लिए। इसको डिज़ाइन किसने किया स्टूडेंट्स? इसको डिज़ाइन किया है Indian Navy Directorate of Naval Design ने। तो इंडियन नेवी के अंदर काम करता है डीएनडी, उन्होंने इसको डिज़ाइन किया और बना रहा है कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड, ठीक है। हमारे पास एक और एयरक्राफ्ट कैरियर, उसका नाम है विक्रमादित्य, जिसकी मैं आपको भी पिक्चर भी दिखाऊंगा। ये असल में हमने रशिया से खरीदा था स्टूडेंट्स, इसका नाम हमने रखा हुआ है विक्रमादित्य, ठीक है। तो आपको थोड़ा दिखा देता हूँ एयरक्राफ्ट कैरियर होता है कैसे। देखो ये विक्रमादित्य की पिक्चर है स्टूडेंट्स। तो यहाँ पर सारे जो क्रू होता है वो बैठता है, ठीक है, जो कैप्टन होता है, इंजन, सब कुछ यहाँ पर होता है। ऐसा नहीं कि क्रू और कहीं नहीं होता है, इसके नीचे भी बहुत सारे डेक्स होते हैं जहाँ पर क्रू बैठता है, ठीक है, क्रू रहता है। और जो स्टूडेंट्स मेन डेक होता है उसके ऊपर आप देख सकते हैं फाइटर एयरक्राफ्ट खड़े हुए हैं, यहाँ पर हेलीकॉप्टर्स खड़े हुए हैं। तो एक एयरक्राफ्ट कैरियर है क्या, एक तरह से आपने अपना पूरा एक एयरफोर्स स्टेशन भेज दिया कहीं पर, ठीक है, किसी भी कंट्री के आसपास। अगर आपको लगे आपको कल को मॉरिशियस को मदद करनी है, आपको कल को <clears throat> south Africa की मदद करनी, तो आप अपना एयरक्राफ्ट कैरियर भेज दो पूरे वहाँ पर, उस पर फाइटर एयरक्राफ्ट और हेलीकॉप्टर्स उस पर लोड करके भेज दो। वहाँ पर जाके जैसा भी इंडिया की गवर्नमेंट को चाहिए होगा वैसे ही काम करना शुरू कर देगा, ठीक है। ठीक है दोस्तों, तो मुझे आपसे यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछना है। क्वेश्चन में मुझे आप ये बता दो कि <clears throat> ठीक है, जैसे हमने विक्रम आदित्य को परचेज किया है रशिया से, ठीक है स्टूडेंट, जैसे हमने विक्रमादित्य को परचेज किया है रशिया से, आप मुझे ये बता दो कि राफेल और एस फोर हंड्रेड, राफेल एक फाइटर एयरक्राफ्ट है, एस फोर हंड्रेड एक एयर डिफेंस सिस्टम है, ये कौन सी कंट्री से हमने परचेज की है या फिर आ रहे हैं, कोशिश करना बताने की, राफेल और एस फोर हंड्रेड। तो जैसे विक्रमादित्य हमारी कंट्री में आया था रशिया से, राफेल और एस फोर हंड्रेड कौन कौन सी कंट्री से आएंगे, कोशिश करो स्टूडेंट्स। इसका आंसर मैं डिस्कस करूंगा जब हम सेकंड न्यूज़ के ब्लैंक साइड पर पहुंचेंगे। तो डीबीएस बैंक जो कि एक सिंगापुर बेस्ड बैंक है, इसको रिसेंटली यहाँ पर एक टाइटल दिया गया most innovative bank in digital banking, और इसको ये जो टाइटल दिया द बैंकर इंडिया। तो जो द बैंकर है काफ़ी रेप्यूटेड इंस्टीट्यूशन है, जो ये टाइटल देता है उसको दुनिया में माना जाता है, ठीक है, समझ लेते हैं। तो डीबीएस बैंक ने यहाँ पर जीता है global title of most innovative in digital banking, ठीक है, और <clears throat> इनको ये दिया कि किसने, the Financial Times publication the Banker, ठीक है। और उसके अलावा एक इन्होंने और बहुत इंपॉर्टेंट अवार्ड जीता है साइबर सिक्योरिटी कैटेगरी में, ठीक है। तो इन्होंने क्या जीता है, DBS Bank has also won in the cyber security category in Asia Pacific region for secure access and remote working solution. देखो स्टूडेंट्स, आप जितना डिजिटल बैंकिंग पे जाते रहोगे साइबर सिक्योरिटी उतना ही बड़ा कंसर्न बनता रहेगा। आपने सब कुछ डिजिटल कर लिया पर आपके सर्वर सिक्योर नहीं थे, उस पर एक साइबर अटैक हो गया तो आप क्या कर लोगे, कुछ भी नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो यहीं पर ये बैंक बहुत अच्छे से परफॉर्म कर रहा है। तो यहाँ पर ये भी बताया जा रहा है कि ऐसा नहीं पहली बार डीबीएस बैंक को ये टाइटल दिया, मल्टीपल सालों में डीबीएस बैंक को ये टाइटल दिया जा चुका है। डीबीएस बैंक हमारी कंट्री में भी काम करता है, पर ये एक Singapore Singapore based multinational bank है, ठीक है। और उसके अलावा इसके अलावा उसके अलावा इसकी जो हेडक्वार्टर्स है सिंगापुर में, इसके इस टाइम पे जो सीईओ का नाम है पीयूष गुप्ता, और ठीक है, और तो नहीं मुझे लगता हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट कुछ यहाँ पर है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर हम अपना क्वेश्चन को डिस्कस करें उससे पहले जो फर्स्ट क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा उसका आंसर डिस्कस करते हैं। मैंने आपसे क्या पूछा कि राफेल और एस फोर हंड्रेड कौन कौन सी कंट्री से आ रहा है, तो बिल्कुल से आप बता रहे हो स्टूडेंट्स, राफेल आ रहा है फ्रांस से और एस फोर हंड्रेड असल में आ रहा है रशिया से। बिल्कुल सही नीलिमा, बिल्कुल सही। अरे ना, आप भी बिल्कुल सही बोल रहे हो कि पर आपने फ्रांस नहीं लिखा, ठीक है। <clears throat> तो मुझे स्टूडेंट्स आपसे यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछना है, आ, या तो मैं आपसे थोड़ा बैंकिंग से रिलेटेड कुछ पूछ सकता हूँ, है ना। आ, चलो मैं आपसे सिंगापुर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लेता हूँ स्टूडेंट्स। सिंगापुर की कैपिटल क्या है ये बता दो, सिंगापुर की कैपिटल क्या है ये बता दो। और सिंगापुर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्रुप ऑफ कंट्रीज का पार्ट है जिसमें टोटल दस कंट्रीज आती हैं, वो कौन सा है कम ग्रुप की बात मैं कर रहा हूँ, कोशिश करो। सिंगापुर की कैपिटल और सिंगापुर एक ग्रुप ऑफ कंट्रीज का पार्ट है जिसमें टोटल दस कंट्रीज आती हैं। दोनों कोशिश करो स्टूडेंट्स आंसर अटेम्प्ट करने की। तब तक मैं चलता हूँ अपनी थर्ड न्यूज़ पे। इनका नाम क्या है स्टूडेंट्स? इनका नाम है राजीव गौबा। ये हमारी कंट्री में कौन है? कैबिनेट सेक्रेटरी। हमारी कंट्री में एक आईएएस ऑफिशियल, एक आईएएस ऑफिसर जो हाईएस्ट रैंक पे जा सकता है वो एक कैबिनेट सेक्रेटरी का रैंक है। इस टाइम पे हमारी कंट्री के कैबिनेट सेक्रेटरी राजीव गौबा, और इनको एक साल की एक्सटेंशन, मतलब एक और साल तक ये इस पोजीशन को संभालेंगे, यहाँ पर इनको मिल चुकी है। तो हमारी कंट्री में स्टूडेंट्स जब भी किसी की अपॉइंटमेंट आती है या फिर किसी की एक्सटेंशन आती है, सबसे इंपॉर्टेंट बॉडी का नाम होता है appointment committee of the cabinet. इन्होंने यहाँ पर एक्सटेंड कर दिया है service of Rajiv Gauba as cabinet secretary एक और साल के लिए। राजीव गौबा एक 1982 के बैच आईएएस ऑफिसर है, झारखंड के, ठीक है। इनको यहाँ पर कैबिनेट सेक्रेटरी बनाया गया था अगस्त 2019 में, और अगस्त 2021 में इनकी टर्म खत्म होनी थी, पर अभी अगस्त 2022 तक अपना जो यहाँ पर सर्विस है उसको देंगे, ठीक है। तो स्टूडेंट्स कैबिनेट सेक्रेटरी बहुत ही इंपॉर्टेंट पोस्ट होती है, ठीक है, आप देख सकते हो। Cabinet secretary secretary is top most executive official and senior most civil servant of the government of India. तो सबसे हाईएस्ट आईएएस रैंकिंग ऑफिशियल होता है हमारी कंट्री में कैबिनेट सेक्रेटरी। और जो कैबिनेट सेक्रेटरी होते हैं बहुत सारी चीज़ों को हैंडल करते हैं, जैसे is the ex official head of civil services board, cabinet secretariat, Indian administrative service, बहुत सारी जगहों पे कैबिनेट सेक्रेटरी का रोल होता है। आपको याद होगा कि जब हमारी कंट्री में ऑक्सीजन प्रॉब्लम चल रही थी वेव टू में, तब कैबिनेट सेक्रेटरी कितनी सारी मीटिंग्स दिया करते थे, ठीक है। और देख लेता हूँ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ मुझे यहाँ पर अगर दिख जाए, ठीक है, और तो इतना इंपॉर्टेंट चलो यहाँ पर कुछ नहीं है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो पहले तो हम देखते हैं सेकंड क्वेश्चन मैंने आपसे क्या पूछा था, सिंगापुर के बारे में पूछा था। बिल्कुल से यहाँ पे बता रहे हैं नीलिमा, तो सिंगापुर की कैपिटल है सिंगापुर सिटी, और सिंगापुर असल में ग्रुप है आसियान का, association of South East Asian Nations. तो दस कंट्रीज आती है आसियान में, जिसमें से एक है सिंगापुर, ठीक है। सिंगापुर अभी न्यूज में भी था क्योंकि इन्होंने एक बहुत बड़ा फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट भी इनॉग्रेट किया था, ठीक है स्टूडेंट्स। तो मुझे आपसे यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछना है। क्वेश्चन में स्टूडेंट्स मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ, जैसे नेशनल लेवल पे, नेशनल लेवल पे जो हाईएस्ट रैंकिंग आईएएस ऑफिशियल होते हैं उनको बुलाते हैं कैबिनेट सेक्रेटरी। ऐसे ही हर एक स्टेट में जो हाईएस्ट रैंकिंग आईएएस ऑफिशियल होते हैं हर एक स्टेट में, उनको क्या बुलाते हैं, कोशिश करो। तो जो कैबिनेट सेक्रेटरी नेशनल लेवल पे होते हैं, स्टेट लेवल पे हाईएस्ट रैंकिंग आईएएस ऑफिशियल को क्या बुलाया जाता है, कोशिश करो स्टूडेंट्स बताने की। तब तक मैं चलता हूँ अपनी फोर्थ न्यूज़ पे। तो इंडिया का जो कंटीजेंट है उन्होंने कंक्लूड कर दिया टोक्यो 2020 ओलंपिक्स को, मतलब खत्म हो गए गेम्स। टोटल सात मेडल जीते इंडिया ने, जो कि अब तक की हमारी ओलंपिक्स में बेस्ट परफॉर्मेंस थी। 135 करोड़ की पॉपुलेशन के हिसाब से काफ़ी कम था, पर इंडिया आने टाइम में बिल्कुल इंप्रूव करेगा, उसके साइंस हमको इस ओलंपिक गेम्स में जरूर दिखे। देख लेते हैं स्टूडेंट्स। तो 2020 समर ओलंपिक्स गेम खत्म हो चुके हैं। एट्थ ऑफ अगस्त को ऑफिशियली क्लोजिंग सेरेमनी यहाँ पर हो चुकी है। अब ट्वेंटी फोर्थ अगस्त को शुरू होंगे पैरा ओलंपिक्स, ठीक है। तो ओलंपिक्स चले ट्वेंटी थर्ड ऑफ जुलाई से लेके एट्थ ऑफ अगस्त के बीच में टोक्यो जापान के अंदर। ओवरऑल स्टूडेंट्स यूनाइटेड स्टेट्स ने टॉप किया मेडल में। अब आप सोचोगे सारा टाइम तो चाइना आ गया था, बिल्कुल चाइना आ गया था, बिल्कुल एंडले एक या दो दिनों में यूनाइटेड स्टेट्स यहाँ पर आगे हो गया। टोटल 113 मेडल जीते यूनाइटेड स्टेट्स ने, जिसमें से 39 गोल्ड थे, 41 सिल्वर थे और 33 ब्रॉन्ज मेडल थे, ठीक है। तो मैं आपको पहले ये ग्राफ ही दिखा देता हूँ स्टूडेंट्स। तो यूनाइटेड स्टेट्स सबसे नंबर वन पे, टोटल 39 गोल्ड। स्टूडेंट्स देखो मेडल जितने मर्जी हो, गोल्ड में जो सबसे आगे वो ओवरऑल सबसे आगे। चाइना नंबर टू पे था, टोटल 38 गोल्ड, 32 सिल्वर और 18 ब्रॉन्ज, ठीक है, टोटल 88 मेडल्स। जापान तीसरे नंबर पे था। तो जिस भी कंट्री में ओलंपिक्स होते हैं उसको थोड़ा एज तो मिल ही जाता है। 2012 में ग्रेट ब्रिटेन नंबर थ्री पे था, ठीक है, तो जापान नंबर थ्री पे था और जापान के टोटल गोल्ड थे 27, टोटल मेडल से 58। ग्रेट ब्रिटेन या फिर क्या यूके यहाँ पर फिफ्थ पे, फोर्थ पे था, टोटल 65 मेडल जिसमें से 22 थे यहाँ पर गोल्ड। इंडिया का रैंक स्टूडेंट्स नीरज चोपड़ा की वजह से एकदम से हम 15-16 रैंक ऊपर आ गए। टॉप 50 में इंडिया था फोर्टी एट्थ रैंक पे, हमारे पास टोटल सात मेडल, एक गोल्ड, दो सिल्वर और चार यहाँ पर हमारे थे स्टूडेंट्स ब्रॉन्ज, ठीक है। I hope ये चीज़ यहाँ पर क्लियर हो चुकी है। तो इंडिया का जो कंट्री था उन्होंने टोटल सात मेडल जीते, जिसमें से एक गोल्ड था नीरज चोपड़ा का, दो सिल्वर थे, एक मीराबाई चानू का, एक रवि कुमार दहिया का, चार ब्रॉन्ज थे, एक Indian Indian men's hockey team का, एक लवलीना बोरगोहेन का, एक पीवी सिंधु का और एक था बजरंग पूनिया का, ठीक है। और, और क्या स्टूडेंट्स, और हाँ, अब तक की हमारी बेस्ट परफॉर्मेंस थी ओलंपिक्स पे जब इंडिया ने सात मेडल जीते। इससे पहले छह मेडल्स इंडिया ने जीते थे 2016 लंदन ओलंपिक्स के अंदर, जहां गोल्ड कोई नहीं था, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो पहले तो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि जैसे एक, एक नेशनल लेवल पे, जैसे नेशनल लेवल पे होते हैं cabinet secretary, student state level पे जो होते हैं, स्टेट लेवल पे highest ranking I F I S officer, उनको हम बोलते हैं चीफ सेक्रेटरी। तो हर एक स्टेट में कौन होते हैं, चीफ सेक्रेटरी। तो कैबिनेट सेक्रेटरी होते हैं और नेशनल पे चीफ सेक्रेटरीज होते हैं हर एक स्टेट के। तो आप बहुत बार देखोगे कैबिनेट सेक्रेटरी ने सारी स्टेट के चीफ सेक्रेटरीज की मीटिंग रखवाई, ठीक है। तो इस तरह से चलता है। अब मुझे स्टूडेंट्स आपसे यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछना है, तो क्वेश्चन में आप मुझे ये बता दो कि ठीक है, आ, ठीक है स्टूडेंट्स, आप मुझे बस ये बता दो, इंडिया के पास अब टोटल 10 गोल्ड हो चुके हैं। आज तक इंडिया ने जब भी ओलंपिक्स में परफॉर्म किया उसमें हमारे टोटल 10 गोल्ड हो चुके हैं। इन 10 गोल्ड में से आ, कौन से इवेंट में, कौन से इवेंट में कितने गोल्ड आए, ठीक है। जैसे अगर आपको लगता है कि बॉक्सिंग में, बॉक्सिंग में इंडिया को 2 गोल्ड मिले तो आप देख सकते हो बॉक्सिंग 2। तो स्टूडेंट्स अब तक हमारे पास टोटल 10 गोल्ड आए हैं जब से इंडिया ने परफॉर्म करना शुरू किया ओलंपिक्स में। इन 10 गोल्ड में से कौन सी इवेंट के पास कितने गोल्ड है, ठीक है। थोड़ा सा आपको लिखना पड़ेगा, पर कोशिश करो लिखने की। बिल्कुल सही नीलिमा, बिल्कुल सही, ठीक है स्टूडेंट्स, कोशिश करना इसको लिखने की। तब तक मैं चलता हूँ अपनी आज की आखिरी न्यूज़ के ऊपर। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने रिसेंटली, आपको पता है students, MPC monetary policy committee की मीटिंग होती है हर 2 महीने में एक बार। तो हम लोग क्यों बोल देते हैं कि एमपीसी की मीटिंग और आरबीआई की मीटिंग क्यों बोल देते हैं, क्योंकि एमपीसी में टोटल 6 मेंबर्स होते हैं। 6 मेंबर में से 3 मेंबर आते हैं आरबीआई की तरफ से, 3 मेंबर आते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उनको नॉमिनेट करती है। पर आप कह सकते हो कि एमपीसी के अंदर ना आरबीआई की ही ज्यादा चलती है, क्योंकि अगर मान लो स्प्लिट डिसीजन आ गया, स्प्लिट डिसीजन मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के नॉमिनेटेड 3 लोग किसी चीज को बोले नो, और आरबीआई वाले जो 3 लोग हैं वो किसी चीज को बोले येस। तो आरबीआई की तरफ से जो 3 लोग आते हैं उसमें आरबीआई के गवर्नर जरूर होते हैं। तो आरबीआई के गवर्नर ने अगर बोल दिया येस, चाहे बाकी 3 लोगों ने बोला नो, फिर भी फर्क नहीं पड़ता, आरबीआई के गवर्नर की बात मान जाएगी। तो इस वजह से कई बार एमपीसी मीटिंग को आरबीआई की मीटिंग बोल देते हैं, ठीक है। तो आरबीआई की या फिर कहें एमपीसी की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की रिसेंटली मीटिंग होकर हटी, उसमें क्या क्या चीज़ों के बारे में बात की कि हम यहाँ पर समझ लें, ठीक है। तो students reserve bank of India ने डिसाइड किया है कि जो रेपो रेट है उसको अनचेंज रखा जाएगा, जो मेरे हिसाब से शायद अब ऑलमोस्ट डेढ़ साल से भी ज़्यादा हो गया कि रेपो रेट हमारी कंट्री में बदला नहीं गया। स्टूडेंट्स एमपीसी की मीटिंग होकर हटी, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग थी फोर्थ ऑफ अगस्त से सिक्स ऑफ अगस्त को। आप जो हमारी कंट्री में repo rate, reverse repo rate, S L R, C R R सब देखते हैं ना, सब एमपीसी ही डिसाइड करता है। तो इस मीटिंग में ये भी बताया गया कि जो जीडीपी ग्रोथ है उसको पिछली बार जितना अनाउंस किया गया था 9.5% इस फाइनेंशियल ईयर के लिए उसको चेंज नहीं किया गया। तो ऐसे नहीं बोला गया कि जीडीपी की ग्रोथ कम हो गया ज़्यादा हो गया, वो उतनी रखी गई, ठीक है स्टूडेंट। तो मैं आपको यहाँ क्या दिखाता हूँ, सारे रेट्स जो अनाउंस किए गए। रेपो रेट था 4%, रिवर्स रेपो रेट था 3.35%, एमएसएफ था 4.25%, बैंक रेट था 4.25%, सीआरआर था कैश रिजर्व रेशियो 4% और सैचुरेटेड लिक्विडिटी रेशियो था स्टूडेंट्स 18%। तो इसमें से इसमें से स्टूडेंट्स रेपो रेट, एमएसएफ रेट और बैंक रेट, इन तीनों में ही इन तीनों में ही बैंक पैसा लेते हैं उधार से। रिवर्स सॉरी जो बैंक पैसा लेते हैं यहाँ पर आरबीआई से उधार, ठीक है। तो इन तीनों में ही जो बैंक होते हैं पब्लिक और प्राइवेट बैंक, वो आरबीआई से पैसा लेते हैं। तो आरबीआई जो उनसे इंटरेस्ट चार्ज करता है वो यहाँ पर लिखा हुआ है। सिर्फ रिवर्स रेपो रेट ऐसा है जिसमें बैंक या तो अपना पैसा आरबीआई के पास रख देते हैं, या फिर अगर आरबीआई को पैसे की जरूरत पड़े तो आरबीआई बैंकों से पैसा मांगता है, ठीक है। तो रिवर्स रेपो रेट में आरबीआई को पे करना होता है इंटरेस्ट। सीआरआर क्या होता है स्टूडेंट्स, कैश रिजर्व रेशियो, ये वो परसेंटेज होती है जो बैंक को हमेशा अपने पास रखनी होती है, ठीक है। बैंक को कुछ पैसा हमेशा अपने पास रखना होता है, उसके टोटल रिजर्व्स का वो होता है सीआरआर। और एसएलआर होता है ये टोटल अमाउंट जो है बैंक के पास जितना भी पैसा है उसमें से कुछ पैसा बैंक को गोल्ड, कैश या फिर कहीं गवर्नमेंट सिक्योरिटीज बॉन्ड्स के फॉर्म में रखना होता है, उसको बोलते हैं एसएलआर। तो स्टूडेंट्स आज तो हम एक एक रेट को बहुत अच्छे से नहीं डिस्कस कर सकते, ठीक है, पर आने वाली क्लासेस में मैं repo rate, reverse repo rate को स्टैटिक के क्वेश्चन में कवर करूंगा और बहुत अच्छे से आपको एक एक जरूर समझा दूँ, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो सबसे पहले तो देखते हैं पिछले क्वेश्चन का आंसर आप लोगों ने क्या लिखा है। अक्षय बोल रहे हैं हॉकी में आठ, जैवलिन में एक, शूटिंग में एक। नीलिमा बोल रहे हैं हॉकी में आठ, जैव बिल्कुल सही स्टूडेंट्स, तो हॉकी में आठ, अब तक इंडिया का रिकॉर्ड है मेंस हॉकी का कोई नहीं तोड़ पाया। इंडिया के पास आठ गोल्ड मेडल है इंडियन मेंस हॉकी में, आखिरी आया था नाइनटीन एटी में। शूटिंग में एक, अभिनव बिंद्रा का दो हज़ार आठ बीजिंग ओलंपिक्स में, और स्टूडेंट्स जैवलिन थ्रो में एक। और ये तो फील्ड इवेंट या ट्रैक एंड फील्ड इवेंट में इंडिया कभी भी अच्छा नहीं था, पर नीरज चोपड़ा ने बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई दो हज़ार बीस। वैसे इसको दो हज़ार इक्कीस या दो हज़ार बीस लिखा जाएगा, वो भी देखना होगा, लिस्टों में तो ज़्यादातर दो हज़ार बीस ही लिखा जाता है, ठीक है स्टूडेंट्स। आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन मैं आपसे पूछ लेता हूँ थोड़ा आरबीआई के बारे में, ठीक है स्टूडेंट्स। वैसे तो ये बहुत बार आपने सुना होगा, पर चलो एक बार रिवीजन के तौर पे देख लेंगे। आपको बताना है आरबीआई स्टैब्लिश कब हुआ था, बना कब था, आरबीआई के हेडक्वार्टर्स कोलकाता से मुंबई शिफ्ट कब हुए थे, और आरबीआई एक नेशनलाइज्ड बैंक, नेशनल मतलब गवर्नमेंट ने इसको अपने अंडर किस साल में ले लिया था। तीन साल बताने स्टूडेंट्स, बस आप तीन ऐसे एक साथ लिख दो, जैसे अगर आपके हिसाब से यहाँ का आंसर है नाइनटीन ट्वेंटी, यहाँ का आंसर है नाइनटीन थर्टी, यहाँ का आंसर है नाइनटीन फोर्टी, तो बस अब इसी तरह से लिख दो, ठीक है। तो वैसे तो ये गलत लिखे मैंने आंसर, इसमें से एक भी सही नहीं है, कोशिश करो। आरबीआई एस्टैब्लिश कब हुआ था, आरबीआई के हेडक्वार्टर्स कलकत्ता से मुंबई शिफ्ट कब हुए थे परमानेंटली, और आरबीआई नेशनलाइज्ड बैंक कब बना था। कोशिश करो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। तब तक मैं आपको बता दूं स्टूडेंट्स, इस क्लास में जितने क्वेश्चन, जितने न्यूज, जितने टॉपिक्स हमें कवर करने थे मैंने कवर कर लिए। स्टूडेंट्स हमारा पूरा वीक नया शुरू हुआ है, आज हमारी फर्स्ट क्लास थी इस वीक की, तो आप देख सकते हो यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे let's crack bank exams पे मंडे टू सैटरडे रोज सुबह दस से ग्यारह होती है हमारी Daily Current Affairs की क्लास। मंडे शाम को स्टूडेंट मतलब आज शाम को आठ से साढ़े आठ रखेंगे हम अपनी स्पेशल मैप की क्लास क्वेश्चन आंसर्स के साथ। कोई एक जगह का मैप देखेंगे, फिर उसके बेसिस पे क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। वेडनेसडे शाम को मतलब परसों शाम को आठ से नौ होगी हमारी सिक्स मंथ्स रिवीजन की क्लास। कोई एक कैटेगरी लेंगे, स्पोर्ट्स, नेशनल, इंटरनेशनल, ऐसी कोई कैटेगरी लेंगे, उसको पिछले छह महीने के हिसाब से पढ़ेंगे। फ्राइडे दोपहर को होती है स्टूडेंट्स ट्वेंटी बेस्ट क्वेश्चन और बैंकिंग इकोनॉमी क्लास, और फ्राइडे लेट इन इवनिंग होती है फुल वीक current अफेयर रिवीजन की क्लास, ठीक है। उसके बाद स्टूडेंट्स मैं आपको बता दूं, अगर आप लोग Unacademy प्लेटफॉर्म पे एक्टिव हो, abhinav joshi नाम से प्रोफाइल है, वहां से मुझे फॉलो कर सकते हो। जितनी भी क्लासेस मैं Unacademy प्लेटफॉर्म लेता हूँ सबका आपको यहाँ से लिंक मिल जाएगा। स्टूडेंट्स अगर आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना चाहते हो, C A by Abhinav Joshi Unacademy मेरा टेलीग्राम चैनल का नाम है, यहाँ पर सारी क्लासेस के लिंक और पीडीएफ आपको मिल जाएंगे। आई एम वेरी सॉरी, दो तीन दिनों से मैं पीडीएफ अपलोड नहीं कर पाया, पर आज इस क्लास के बाद मेरा पहला मोटिव ये है कि सारी जो पीडीएफ बच गई उसको अपलोड करूं और इस क्लास की भी पीडीएफ आपको आज मिल जाए, ठीक है। तो स्टूडेंट्स जो क्वेश्चन है वो भी देख लेते हैं।
अच्छा, अक्षय ने क्वेश्चन भी पूछा है, पर अक्षय के क्वेश्चन से पहले सबसे पहले तो मैंने जो पूछा था, मैंने आपसे क्या पूछा था, आरबीआई के लेके तीन साल। देखो स्टूडेंट्स, आरबीआई एस्टैब्लिश हुआ था 1935 में, आरबीआई एस्टैब्लिश हुआ था। उसके अलावा आरबीआई के हेडक्वार्टर्स कलकत्ता से मुंबई शिफ्ट हुए थे 1937 में, और आरबीआई नेशनलाइज बैंक बना था, नेशनलाइज हुआ था 1949, ठीक है। ये तीन साल आई होप अब आपको समझ में आ चुका, ठीक है। अब देखते हैं अक्षय का सवाल। अक्षय बोले हमारी कंट्री के हाईएस्ट लॉ ऑफिसर कौन। देखो अक्षय, जो सीजीआई है ना और जो अटर्नी जनरल है, अगर आपने इनका काम समझ लिया आप सब कुछ समझ लोगे। वैसे हमारी कंट्री में हाईएस्ट लॉ ऑफिसर बुलाया जाता है to the government, highest law officer to the government attorney general. देखो मैं आपको समझाता हूँ करते क्या। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, हमारी कंट्री में जो जुडिशरी है उसके सबसे हाईएस्ट पोस्ट को बोलते हैं CJI. Supreme court of India में टोटल 34 की जो स्ट्रेंथ है उसमें से 33 प्लस 1 जो बुलाया जाता है, तो 33 होते हैं जस्टिस, एक होते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, ठीक है। तो आप कह सकते हैं जुडिशरी के एक तरह से सबसे हाईएस्ट पोस्ट पर बैठे सीजीआई। अटर्नी जनरल ये क्या होते हैं? अटर्नी जनरल क्या होते हैं? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, आप कह सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो लॉयर होते हैं, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को अगर किसी केस में रिप्रेजेंट करना हो तो अटर्नी जनरल ऑफ इंडिया संभालते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का पॉइंट ऑफ व्यू, ठीक है। तो अगर देखा जाए हमारी कंट्री में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का हाईएस्ट रैंकिंग लॉ ऑफिसर कौन है, तो वो होंगे अटर्नी जनरल। पर हमारी हमारी कंट्री के अंदर जुडिशरी में सबसे हाईएस्ट पोजीशन पे कौन बैठे, तो वो है सीजेआई। आई होप अक्षय आपको अब ये जो डाउट है क्लियर हो चुका है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो मैंने आपको अपना शेड्यूल बता दिया, ठीक है। मैंने आपको Unacademy प्लेटफॉर्म के बारे में बता दिया, अपनी प्रोफाइल के बारे में, मैंने आपको अपना टेलीग्राम चैनल बता दिया, ठीक है स्टूडेंट्स। कोई भी कोर्स परचेज करना हो किसी भी ड्यूरेशन के लिए रेफरल कोड यूज करो ABHF50, additional 10% off आपको यहाँ से बिल्कुल स्टूडेंट्स मिल जाएगा, ठीक है। अगर स्टूडेंट्स आपको लगता है कि Unacademy के किसी भी यूट्यूब चैनल पे जो एजुकेटर्स वीडियो बना रहे हैं उसमें से कोई भी वीडियो इनअप्रोप्रिएट है, उसमें कुछ ऐसा है जो आपके हिसाब से इनअप्रोप्रिएट है, आप जाके उस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में रिपोर्ट कर सकते हो। बदले में Unacademy आपको यहाँ पर अवार्ड भी ज़रूर देगा, ठीक है स्टूडेंट्स। इसके साथ इस क्लास में जितने क्वेश्चन, जितने न्यूज़, जितने टॉपिक्स मुझे कवर करने थे मैंने कवर कर लिए हैं। आई होप ये क्लास आपके लिए यूजफुल थी स्टूडेंट्स, आपने कुछ नया सीखा। अब हम लोग मिलेंगे शाम को 8 बजे, स्पेशल मैप की क्लास को कंडक्ट करेंगे। तब तक के लिए students thank you for joining, have a very successful day. I hope आपने इस क्लास में नई चीज़ें सीखी, आपने कुछ नया सीखा। स्टूडेंट्स अगर आपको क्लास अच्छी लगी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, इस वीडियो को लाइक जरूर कर सकते हो, इसको शेयर भी कर सकते हो। मिलते हैं स्टूडेंट्स शाम को 8 बजे की क्लास में, डिस्कस करते हैं स्पेशल मैप की क्लास। ज़्यादा टाइम नहीं लूंगा, 15 20 25 मिनट स्पेशल मैप क्लास खत्म कर दूंगा, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो मिलते हैं शाम की क्लास में। तब तक के लिए thank you for joining and have a very successful day. Thank you Nilma, thank you Akshay, thank you everyone, और मिलते हैं स्टूडेंट शाम को। Thank you.